प्रणाइब और जैसा कि संदिप रेट डिवागा ने कहा था कि अगर आप लोगों को कबीर सिंग वाइलेंड फिल्म लग रही है तो इसके बाद में जो मेरी नेक्स फिल्म आएगी तब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक्चुल में वाइलेंड किसे कहते हैं और जैसा उन्होंने कहा था उन्होंने इस फिल्म के जिरिये कर भी दिखाया है और यही पर उन लोगों को बता दू जो भी लोग थोड़ा बहुत ही खून करावा देखकर ही ओफेंड हो जाते है तो उन लोगों के लिए फिल्म बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि इस फिल्म में बहुत एक्षिन देखने को मिलने वाला है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है इस फिल्म में हमें बहुत ही कम एक्षिन देखने को मिलता है पर जितनी भी बार हमें देखने को मिलता है पर जितनी भी बार हमें देखने को मिलता है अगर इस फिल्म में एक्षिन कम है तो इस फिल्म में ए तरफ से 100% दिया है और शायद से इसी रिजन के चलते इस फिल्म के लेंद आल्मों साड़ीन घंटे के होने के बावजूद भी यह फिल्म हमें एक भी मिनिट के लिए बोर नहीं कराती और यही पर में स्पेशली मेंशन करना चाहूंगा रश्मिका के बारे में क्योंकि ट्रे जहाँ पर वो टीपिकल वाइफ जिसी परसनेल्टी को कैरी करती है और आगे चलके जब रनबीर यह सब कुछ खून खराबा चालू करता है तब वो एकदम फरस्ट्रेटेट सी वाइफ बन जाती है जो कि अपने बच्चों को संभालते साथ ही इमें अपने पती को भी संभ सकते हैं और फिर भी इस फिल्म में अपने अल्मोस्ट 50% की जगा बनाना यह किसी भी और एक्टर के लिए इंपॉसिबल सी चीज है जो कि रश्मिका ने इस फिल्म में घर दिखाई है और इसलिए मेरे तरफ से उनके लिए एक थमसप वेरे नाइस टन और इस फिल्म की वी तो डिजर्व करता था और वैसे देखा जाए तो फिल्म साड़े तीन गंटी की है जिसमें इंटरोल और आड्स होगेरा मिला दिया जाए तो चार गंटे तो हमें वैसे भी थेटरस में बैठना ही है तो इसमें बोबी देवल के और दो तीन से एड़ कर देते तो चल जाता है और वैसे भी एड़ करने के कोई ज़रूरत नहीं है उन्हें कट करके वहाँ पर हमें बोबी देवल के मम्मी क्या हुआ क्या कोई एड़ वले तर्माद मत खौल वह लोग मुझे मात दालेंगे वह लोग मुझे छोड़ेंगे नहीं सुम सुम कॉम लोग अरे बड़े खत अगलोगे